चलिए तो इस क्वेश्चन को देखते हैं किस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, इसमें क्या लिखा है, The average marks of 50 student is 75। If the marks obtained by one of the student had beenwrittenas 36 instead of 86, then the correct average of marks is. तो ये कहना चाहता है कि 50 विद्यार्थियों के 50 विद्यार्थियों का ग्रुप था, उसमें से 75 उनका क्या आ रहा था, एवरेज आ रहा था। ठीक है, 50 का कितना आ रहा था, 50 स्टूडेंट का 75 एवरेज आ रहा था। और अपन ने इन लोगों ने क्या किया कि 36 ऐड कर दिया 86 की जगह पे, मतलब कि 86 जोड़ना था तो 36 ने क्या कर दिया, ऐड कर दिया, तो उसका एवरेज कितना है, 75 आ रहा था। तो अपन को बताना है कि सही एवरेज क्या होगा, ठीक है ना। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं, किस तरीके से सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि एवरेज कैसे है, इनका टोटल एवरेज कितना आ रहा है, सम कितना आ रहा है। तो सबसे पहले क्या है, नंबर ऑफ स्टूडेंट 50 है इंटू 75, तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करने पे कितना आएगा, जीरो या सेवन फाइव या थर्टी फाइव और सेवन फाइव या थर्टी फाइव और टू, ठीक है ना। तो कितना आ जाएगा, 3750, ठीक है। तो जी आ गया सम। अब इनने क्या बोला था, 36 को 86 की जगह कितना 36 ऐड कर दिया, तो 86 माइनस 36 तो कितना हो गया, 50 आ गया। तो मतलब 50 क्या कर दिया, कम कर दिया। तो क्या करेंगे, इसमें क्या कर देंगे, इसमें इसको क्या कर देंगे, इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है ना। तो चलिए इसको ऐड करते हैं। तो 3750, ठीक है ना। तो इसको ऐड कर देंगे कितना, 50 में, तो कितना आ गया, 380 आ गया। अब कुछ नहीं करना है, इसको कितने से डिवाइड करना है, 50 स्टूडेंट है तो 50 से क्या कर देना है, डिवाइड कर देना है अपॉन 50, तो कट गया। अब सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थ्री कैरी, तो सेवन सिक्स जा फाइव सिक्स थर्टी आ गया। तो जी अपना क्या आ गया, एवरेज आ गया, न्यू एवरेज। तो इस तरीके से सॉल्व करते हैं इन क्वेश्चनों को। ओके, एक बार देख लेते हैं क्या क्या किया था अपन ने। सबसे पहले इन दोनों का सम निकाला तो कितना आ गया, थ्री सेवेंटी आ गया, थ्री तीन तीन हज़ार सात सौ पचास आ गया। फिर डिफरेंस कितने का था इनमें, एट्टी सिक्स और थर्टी सिक्स में, तो पचास का डिफरेंस था, तो इसको इसमें ऐड कर दिया। इसके बाद ऐड करने के बाद तो तीन हज़ार आठ सौ आ गया। तीन हज़ार आठ सौ को पचास से डिवाइड कर दिया क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने थे, फिफ्टी थे। ओके, और आंसर कितना आ गया, सेवेंटी सिक्स आ गया। तो इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। ओके दोस्तों।